हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, दिव्यांगजनों के लिए बजट में क्या है, क्या खास है, क्या दिव्यांगजनों को मिला, इसकी चर्चा दोस्तों आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसको अच्छे से समझने के लिए दोस्तों हमें एक अखबार के आर्टिकल, CNBC के आर्टिकल में जाना पड़ेगा और वहाँ पर सारी बातें बताई गई है, जो जो चीज़ दिव्यांगजनों से रिलेटेड वहाँ पर चर्चा की गई थी सदन में निर्मला सीतारमन जो हमारे देश के वित्त मंत्री है उनके द्वारा। तो चलिए चलते हैं आर्टिकल में और आपको बताते हैं कि क्या-क्या खास है, क्या-क्या दिव्यांगजनों को इस बजट में मिला है। फ्रेंड्स आप लोग देख रहे हैं ये एक बार CNBC TV 18 का रिपोर्ट है यहाँ पर। तो दो-, दोस्तों चलिए देखते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बताया गया कुछ कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ पर डिस्कस की गई सदन में। तो देखिए यहाँ पर क्या बात बताई गई है कि बजट पर अलग-अलग संगठनों की बैठकें सरकार ने अपनी अपनी अपेक्षाओं को सूचीबद्ध क-, करने का एक अवसर होता है। उद्योग और संघ सभी अपनी इच्छा के अनुसार अपनी शर्तों को मनवाने के लिए तैयारी बैठे हुए हैं। इस प्रक्रिया के तहत वास्तव में बजट बनाने की परामर्श प्रक्रिया में जोश भरती है। दिव्यांगजनों क्षेत्र में हमारे लिए एक क्षण अलग नहीं होता है और हम साल 2023-24 के बजट के लिए भारत सरकार का ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं और समर्थन मांगना चाहते हैं। गतिहीन दिव्यांग व्यक्ति का जीवन चुनौतियों से भरा होता है। उनका पारिस्थितिकी तंत्र घर से लेकर शिक्षा, पेशेवर और अन्य क्षेत्र बाधाओं से भरा हुआ होता है, जिसके नैतिक, मनोवैज्ञानिक, मानसिक, आर्थिक और सामाजिक कठिनाइयाँ पैदा होती है। एक बजट में इन पर विचार किया जाना चाहिए और दिव्यांग समाज के समग्र सुधार को सुनिश्चित करने के लिए पर्याप्त वित्तीय परिव्यय आवंटित करना चाहिए, जिससे लगभग 3 करोड़ लोग शामिल हैं, या यह कहे कि हर 40 व्यक्ति में एक व्यक्ति दिव्यांगता से जूझ रहा है। बजट और दिव्यांगता की स्थिति। तो दोस्तों आप देखिए यहाँ पर बजट और दिव्यांगता की स्थिति यहाँ पर बताई गई है, ठीक है। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं क्या है। तो समाज के कई क्षेत्रों में प्रगति के बावजूद दिव्यांग व्यक्तियों के सामने चुनौतियाँ भ-, बनी हुई होती है। संभवतः केंद्रीय बजटों में दिव्यांगजनों पर पर्याप्त ध्यान केंद्रित होना ना हो। स्वास्थ्य सेवा और शिक्षा और यहाँ तक कि बुनियादी खाद्य आपूर्ति तक पहुँचने में बाधाएँ एक चुनौती बनी हुई है।
इसका एक कारण दिव्यांगता के लिए है कल्याण और लागत आधारित दृष्टिकोण की कमी हो रही है। कुछ कल्याणकारी कार्यक्रम के लिए वित्तीय परिव्यय करना, यह तथ्य काफ़ी हद तक शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा में निवेश की तरह शारीरिक रूप से अक्षमता के लिए सामाजिक परिस्थितियों और मानव पूंजी में योगदान के लिए एक दीर्घकालिक दृष्टिकोण की आवश्यकता होती है। दिव्यांग व्यक्तियों पर खर्च, तो दोस्तों बताया जा रहा है कि कितना खर्च हो पड़ेगा दिव्यांगजनों पे अगर हम कुछ नया प्रोजेक्ट लाएं तो। तो देखिए यहाँ पर मेलबर्न विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने जीवन के मानक दृष्टिकोण अपनाते हुए पाया कि परिवार में दिव्यांग सदस्य होने पर घर के खर्च में 17% की वृद्धि हो जाती है। दिव्यांगजन के साथ रहने की अतिरिक्त लागत के लिए लेखांकन करने पर पाया गया कि दिव्यांग व्यक्ति के होने पर परिवार में गरीबी दर 18 से बढ़कर 34 हो जाती है। ये इसलिए होता है दोस्तों क्योंकि दिव्यांगजनों के लिए सहूलियत के लिए, उनको इधर उधर जाने के लिए एक्स्ट्रा कुछ नई नई चीज़ों, उपकरणों को खरीदने की ज़रूरत पड़ती है। इसके कारण जो खर्च है वो बढ़ जाता है। दिव्यांग सदस्यों वाला गरीब परिवार गरीबी रेखा से सात प्रतिशत नीचे आता है। जब दिव्यांग की लागत को नज़रअंदाज किया जाता है, भारतीय नागरिकों अत्यधिक दुर्गम, उचित बुनियादी ढांचा का अभाव की दुर्दशा की कल्पना करें। एक समग्र दृष्टिकोण की आवश्यकता है जो भारत में दिव्यांगों के साथ रहने की लागत का विश्लेषण करे। अब बजट में क्या है दोस्तों, क्या बताया गया इसको देखिए यहाँ पर। तो देखिए, हाल के वर्षों में केंद्रीय बजट निराशाजनक रहा। उदाहरण के लिए दिव्यांगता व्यक्ति अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के तहत योजनाओं के कार्यान्वयन के लिए केवल पंद्रह करोड़ रुपए की वृद्धि हुई थी। वर्ष 2019-20 का केंद्रीय बजट दिव्यांग व्यक्तियों के लिए अधिकारिता विभाग के लिए अनुदान की मांग एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए की मामूली इजाफा किया गया। वित्त मंत्री द्वारा वरिष्ठ नागरिक और दिव्यांग बजट को बढ़ाकर 9000 करोड़ रुपए का वादा वर्ष 2020-21 के केंद्रीय बजट में दिव्यांग व्यक्तियों के सशक्तिकरण विभाग डीपीडब्ल्यूडी के बजट अनुमान से एक सौ बाईस दशमलव सतहत्तर करोड़ रुपए की मामूली वृद्धि के साथ गायब हो गई। साल 2021-22 के बजट में डीपीडब्ल्यूडी के लिए आवंटन एक हज़ार तीन सौ पच्चीस।
दशमलव उनचालीस करोड़ रुपये से घटाकर
ग्यारह सौ इकहत्तर दशमलव सात छः करोड़।
रुपये का कर दिया गया। यहाँ तक कि वर्ष 2022-23 के बजट में दिव्यांग लोगों के लिए ज़्यादा कुछ नहीं था। वास्तव में कई वर्षों में दिव्यांग समूह आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 के प्रावधानों के प्रभावी और निरंतर कार्यान्वयन के लिए समर्पित आवंटन के लिए आग्रह कर रहे हैं, जो आवश्यक है। सरकार को राष्ट्र के समावेश विकास के लिए वित्त का समान वितरण सुनिश्चित करने के लिए दिव्यांगता की लागत और आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 पर अवश्य विचार करना चाहिए। अब देखिए दोस्तों, अब नया चीज़ यहाँ पर क्या है कि बजट में दिव्यांगजनों का प्रतिनिधित्व, यानी जो बजट में दिव्यांगजनों के जो प्रतिनिधित्व, जो आगे आके कुछ बोलते हैं, उनके लिए कुछ नया चीज़ इंक्लूड करना चाहते हैं, तो वो कौन पर्सन है। तो देखिए यहाँ पर यह बहुत वांछित है कि दिव्यांग लोगों के लिए रहने की लागत में वृद्धि को कम करने के लिए सहायक तकनीकी और दिव्यांग लोगों की ज़रूरत वाली सहायक वस्तुओं पर जीएसटी पूरी तरह से हटा दिया जाए या दिव्यांग लोगों के लिए कर सीमा पाँच लाख रुपए रखी जाए। सरकार को पता होना चाहिए कि दिव्यांग को आय में कोई भी छूट की अनुमति देकर उनके जीवन को आसान बनाने में योगदान करेगी। सरकार को आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम के प्रावधानों को लागू करने वाले और और चार प्रतिशत दिव्यांग कर्मचारियों वाले निजी संगठनों को ठोस प्रोत्साहन प्रदान करने पर विचार करना चाहिए। सार्वभौमिक पहुंच के लिए सभी हितकारियों को सुलभ बुनियादी ढांचे, उत्पादों और सेवाओं के निर्माण में योगदान देना चाहिए। हम वास्तव में उम्मीद करते हैं कि भारत सरकार सुलभ भारत अभियान को गति देने के लिए देश भर में सुलभ बुनियादी ढांचे के विस्तार के लिए कंपनी अधिनियम 2013 की अनुसूची सात के तहत सार्वजनिक निजी भागीदारी को प्रोत्साहित कर रही है। कंपनी अधिनियम 2013 की अनुसूची सात के अनुसार दिव्यांगता को भी अनिवार्य सीएसआर मददों का हिस्सा बनाया जाना चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पुराने कानूनों को हटाने पर पूरा ध्यान दिया है। इसी तरह सभी अधिनियमों को आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 के साथ सामंजस्य और संरेखण में लाया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए आयकर अधिनियम अभी भी दिव्यांग शक्ति, समान अवसर संरक्षण और पूर्ण भागीदारी अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे को संदर्भित करता है और दिव्यांग को इसी तरह सूचीबद्ध कर मान्यता देता है।
आर पी डब्ल्यू डी अधिनियम 2016 कुल 21 प्रकार के दिव्यांगता को मान्यता देता है। दिव्यांगों के लिए छूट प्राप्त करने में होने वाली कठिनाइयों को कम करने के लिए सीमा शुल्क छूट छूट प्राप्त करने के लिए प्रक्रिया और स्वघोषणा के साथ जोड़ा जाना चाहिए। पर्याप्त तरलता सुनिश्चित करने के लिए दिव्यांग व्यक्तियों को कम से कम शून्य दशमलव पाँच लाभ ब्याज पर दिया जाना चाहिए और उनकी दिव्यांगता की गंभीरता को आधार पर बनाना चाहिए, जैसा कि वरिष्ठ नागरिकों को बढ़ती लागत के कारण दिया जाता है। हमें ये भी सुनिश्चित करनी है कि पीएम मोदी के दूरदर्शी नेतृत्व में भारत सरकार एक मॉडल पर काम कर रही है, जैसे कि फिलीपींस, जहां सभी दिव्यांग व्यक्तियों को फिलीपींस बीमा निगम फिलवेल्थ के राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा कार्यक्रम के तहत स्वतः कवर दिया जाता है। भारतीय जीवन बीमा निगम को इस ओर पहल करनी चाहिए और सरकार निजी बीमा कंपनियों को इसे अनिवार्य करने पर विचार कर सकती है। चिकित्सा कल्याण और बीमा को संरेखित करना भी महत्वपूर्ण है। 80 यू कटौती का लाभ उठाने वाले करदाताओं का डेटाबेस बनाए रखा जाना चाहिए। यह दिव्यांग करदाताओं की संख्या पर प्रकाश डालेगा। थैलेसीमिया जैसी निर्देशित बीमारियों के इलाज के लिए चालीस हज़ार रुपये तक की कटौती अनुमति है। इसे वास्तविक खर्च या कम से कम दो लाख तक बढ़ा जाना चाहिए। 25 साल के अरमान अली दिव्यांग लोगों के लिए वकालत पर काम कर रहे हैं। वे दिव्यांग लोगों के लिए रोजगार को बढ़ावा देने वाली संस्था National Centre for Promotion of Employment for Disabled People के कार्यकारी निदेशक है। तो अरमान अली का चलिए आपको फ़ोटो दिखा देते हैं दोस्तों। तो देखिए ये अरमान अली है जो दिव्यांगजनों के लिए काफ़ी काम कर रहे हैं। देखिए दोस्तों ये है अरमान अली, ठीक है। तो ये अरमान अली है जो दिव्यांगजनों की संस्था है, उनके लिए उनके जो दिव्यांगजनों को जॉब मिले नए नई संस्थाओं पे वो आगे बढ़ सके, तो ये संस्था के मालिक है, तो ये बहुत ही काम कर रहे हैं और ये सारी बातें दिव्यांगजनों की वहाँ पर बजट में रखी गई थी, ठीक है। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इससे जुड़ी अगर आपकी कोई समस्या है, कोई डाउट है, तब भी आप कमेंट ज़रूर करेगा, हमें आपका जवाब देने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी अगली जानकारी में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।